Welcome to Stone Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. प्रेम, सद्भाव, सेवा और त्याग की प्रकृति जहाँ मानव जीवन के उत्थान का कारण बनती है, वहीं क्रोध, ईर्ष्या, द्वेष जैसे भाव मानव का विनाश कर देते हैं। इनमें ईर्ष्या एक अति भीषण भाव है जो सदियों से हर दूसरे व्यक्ति में झलकता आया है। यहाँ तक कि देवी देवता तक इस भाव से वंचित न थे। यदि यह माने कि चिंता चिता के समान है तो ईर्ष्या उसकी अग्नि है, तभी तो इसे जलन की संज्ञा दी जाती है। Para change. स्वभाव में ईर्ष्या का पुट कहीं न कहीं अपने आप में छोटेपन के होने की अनुभूति ही होती है। मनुष्य प्रत्येक क्षेत्र में सफल नहीं हो सकता, परंतु अविवेकी लोग यह मानने लगते हैं कि मैं सबसे अग्रणी हूँ, मुझसे अच्छा या योग्य कोई नहीं। ऐसी परिस्थिति में जब वे वह नहीं प्राप्त कर पाते जो दूसरे आसानी से भोग रहे होते दिखते हैं, तब वे ईर्ष्या भाव से ग्रसित होने लगते हैं। यह भाव उनकी प्रकृति एवं संस्कार का हिस्सा बनता जाता है। फिर ईर्ष्या जन्म देती है क्रोध को, घृणा को, जो और भी भयंकर परिणाम का कारण बनते हैं। मनोवैज्ञानिक भी इस तथ्य की पुष्टि करते हैं कि एक समय सीमा से, एक सीमा से आगे पहुंचा ईर्ष्या का मनोभाव मनुष्य को एक प्रकार की रुग्णावस्था तक पहुंचाने में सक्षम हो जाता है। दुर्भाग्य तो यह है कि अधिकांश लोगों को इस विषम परिस्थिति का ज्ञान ही नहीं हो पाता कि ईर्ष्या की मनोवृत्ति उन्हें किस धरातल में धंसाए जा रही है। Para change.
क्रोध एवं ईर्ष्या शरीर में एक प्रकार के हानिकारक हार्मोन का स्राव करते हैं। ज़ाहिर है, ईर्ष्या से ग्रसित प्राणी अपने को ही पीड़ा देता रहता है। इससे धीरे धीरे व्यक्तिगत विकास की संभावनाएँ धूमिल होती जाती हैं। विवेक दिशाहीन होता जाता है, बुद्धि भ्रष्ट होने लगती है। स्वयं के प्रति जागरूक रहकर ईर्ष्या के जाल से निकला जा सकता है। यदि हम दूसरों से व्यर्थ की होड़ न करके संयम रखते हुए स्वयं को ऊपर उठाने में प्रयासरत रहें तो ईर्ष्या जैसी अग्नि से बचा जा सकता है। स्टॉप।